मकान बना रहे है अत्वा दुकान या कर रहे है कालोनी का निर्मान चट्टान सी मजबूत सीमन्ट इट एवन ब्लॉक सहित पीवर ब्लॉक वो भी एक सेक स्टाइल में किफाइती दामों पर अभी संपर करें बाबा ब्रिक्स गोखुल गाउं रोड खंडबा दियेगा नंब परान चोरों का गैंग भी प्रती वर्ष यहां एक्टिव रहता है पुलिस भी एक्टिव रहती है पुलिस की कई टीमें इस पर काम करती है साइबर की टीम काम करती है और खूफिया यानि सिविल ड्रेस में पुलिस चप्पे चप्पे परतेनात रहती है आप देख सकते है दादे महराज में किस तरीके से भीड़ है और मंदिर परिशर के बहार भी बहुत जादा इसे तरीके से भीड़ रहती है ऐसे में ये जो चोर गैंग है इन में खासकर बच्चे शामिल होते हैं और बढ़े लोग बच्चों को दुरूपयों करते हैं बच्चे ऐसे बड़ी जो महिलाएं हैं वो ऐसे लोग को इडेंटिफाई करते हैं जिनों अच्छा कासा गोल्ड पेन रखा होता है खासकर महिलाएं और ऐसे चोरों किया जो टार्गेट रहता है मेन वो रहता है मंगल सूत्र लेकिन ऐसा मंगल सूत्र की बात करें तो कई दारों में लेकिन यह जो आपको पूरा गुरू पुर्णिमा का कारेकरम निप्टाने के बाद रिलेक्स मोड में दिखाई दे रही है यह दरसल खंडवा पुलिस की टीम है जो सिविल ड्रेस में जगए-जगए लगी रही और इनोंने महनत से कई बच्चों को पकड़ा है बताया जा रहा है उनके पास से मंगल सूत्र भी बरामत की है जो नोंने चोरी करने के बाद जो भवानी माता का मंदिर है उसकी बैक साइड में ग्राउंड है वहाँ पर एक पेड के नीचे गुट के पाउच की थैली में बांध कर दबा कर रख दिये थे पुलिस ने बताय के निशान देई पर वो बरामत किये हैं और बड़े जो इनके खासकर इनके परीजन रहते हैं माता पिता रहते हैं वो चोरी करते हैं फड़ा बच्चों को देते हैं बच्चे गाया बोजाते हैं लेकिन क्योंकि हर साल चोरी करते हैं पुलिस मुस्तैद रहती है और पुलि कई लोगों का चोरी गया, खासकर गोल्ड वापिस मिल गया, इसके अलावा मोबाइल फोन चोरी किया और बच्चों के गुम होने की बड़ों के गुम होने की भी कई ऐसे इंट्रोस्टिंग आनी है, जो हम आपको आगे बताएंगे, बने रही है हमारे साथ.